बातों को लेकर के आप चारों खाने चित हुए हैं और एक बार फिर हमारे जो चमत्कारी नेतृत्व है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय राहुल गांधी जी के प्रति लोगों में विश्वास बढ़ा है, कांग्रेस के प्रति लोगों में विश्वास बढ़ा है और लोग देख रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी ने 10 वर्षों तक यूपी की सरकार अपने सहयोगियों के साथ कैसे चलाई और ये तमाम बात का प्रकटीकरण है। ये चुनाव पाँच राज्यों का जो नतीजे आ रहे हैं या जो रुझान आ रहा है वो सचमुच में हमारे लिए उत्साहवर्धक है और एक नई आशा की किरण लोगों में जगी है कांग्रेस के प्रति। मैं समझता हूँ कि तमाम लोगों को मैं धन्यवाद देता हूँ, खासकर अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को, प्रदेशवासियों को, देशवासियों को कि देश में एक सांप्रदायिकता का जो भाव उत्पन्न कर रहे थे, जिस तरह का आपने देखा ध्रुवीकरण करने का प्रयास कर रहे थे भारतीय जनता पार्टी के लोग, वो भी चिंता का विषय था। इसलिए समान विचारधारा के लोग, हम तमाम लोग साथ मिलकर करके हम समझते हैं कि आने वाले समय समय में Loksabha में भारतीय जनता पार्टी और उनके तमाम सहयोगियों के ताबूत में हम अंतिम कील ठोकेंगे।
सर, राम मंदिर पर जो राजनीति कर रहे थे लोग, उस पर कांग्रेस किस तरह से लगाम लगाएगी?
हम तो हमेशा से बोलते रहे हैं कि राम मंदिर के हम पक्षधर रहे हैं और आप देखिएगा कांग्रेस की सरकार आएगी तो कहीं ना कहीं हम उस मसले का हल करेंगे, चाहे न्यायिक प्रक्रिया के द्वारा या फिर बातचीत करके। लेकिन ये जिस तरह से ये पूरा देश का वातावरण करने का, खराब करने का प्रयास कर रहे हैं, जिस तरह से ध्रुवीकरण करने का ये प्रयास कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस और उनका पूरा गिरोह, ये हमारे लिए चिंता का विषय है। आप साढ़े चार वर्षों तक आप जुमलेबाजी करते रहे, आप चुनाव नजदीक करके राम के नाम पर आप वैतरणी पार करना चाहते हैं, आप हनुमान जी को दलित बता रहे हैं, दलितों का भी आपने अपमान किया और भगवान का भी आपने अपमान किया। तो इस तरह की राजनीति को लोगों ने नकारा है। हम समझते हैं कि अब इनके पास कुछ भी नहीं बचा है और आने वाले समय में तमाम समान विचारधारा के लोग, आपने देखा कि पिछले दिनों कांग्रेस अध्यक्षा यूपीए की चेयरपर्सन आदरणीय सोनिया जी के नेतृत्व में, आदरणीय राहुल जी के नेतृत्व में 21 दलों की बैठक हुई और हम तमाम समान विचारधारा के लोगों ने ये प्रण किया है कि भारतीय जनता पार्टी और इनके पूरे गिरोह का देश हित में हम सफाया करेंगे Loksabha में। और काफी उत्साह हम समझिए समझिए कि लोगों में मिला है, एक नया संदेश गया है इन पाँच राज्यों के चुनाव से कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो लोगों की आस्था थी, जो लोकप्रियता थी प्रधानमंत्री की, वो देश में घटी है और कांग्रेस के प्रति और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के प्रति लोगों में भारी विश्वास पैदा हुआ है।
कांग्रेस राम मंदिर बनवाएगी?
निश्चित रूप में हम कहते रहे हैं शुरू से कि कोई ना कोई मसले का जो हल है वो कांग्रेस ही तय करेगी और चाहे वो न्यायिक प्रक्रिया के द्वारा हो, बैठ के बात करने का हो, आपस में हम बैठ के बात करेंगे, लेकिन आपस में द्वेष के साथ, कलेश के साथ कहीं भी मंदिर मस्जिद का निर्माण नहीं हो सकता है। जिस तरह का वातावरण पैदा कर रही है भारतीय जनता पार्टी, वो आपस में द्वेष और कलेश का वातावरण पैदा कर रही है, लोगों को भी बांट रही है, भगवान को भी बांट रही है और मंदिर के नाम पर वैतरणी पार करना चाह रही है। इसलिए हम समझते हैं कि इनकी पोल पट्टी खुली है और एक बार जो है कि पूरा विपक्ष सशक्त होगा। भारतीय जनता पार्टी की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है इन पाँच राज्यों के चुनाव से। मैं समझता हूं कि Loksabha में इनका पूरा देश सुपड़ा साफ होगा।
सर, आप लोग की तरफ से पूर्ण बहुमत की बात कही जा रही थी।
हाँ ठीक है, अच्छी बात है, हम हमने प्रयास किया, कहीं त्रुटि अगर रही है तो आगे भी हम प्रयास करेंगे, लेकिन ये जो चुनाव का जो रुझान है ये सचमुच में इस बात को दर्शाता है कि भारतीय जनता पार्टी और आपके माननीय प्रधानमंत्री के ऊपर से लोगों का विश्वास कहीं ना कहीं जरूर कम हुआ है।